चलिए देखते हैं रूल नंबर ग्यारह को। पिछले वीडियो में हम लोग रूल नंबर टेन तक देख चुके थे, इसमें अलेवन को देखेंगे। यहाँ पे कहता है sine pi by two minus theta यदि दिख जाए तो ये आपको टेंथ क्लास में ही पढ़ाया गया था, ठीक है। कहाँ पढ़ाया गया था? टेंथ क्लास में। तो यहाँ पे देखिए बाय में टू है, पाई बाय टू, तो साइन किसमें चेंज होगा? कॉस में। तो साइन किस किसमें चेंज होगा? Cos theta, cos sine theta में, टेन कॉट में, कॉसेक सेक में और सेक कोसेक में, कॉट टेन में। अब ये बताइए ये माइनस में निगेटिव में होगा या पॉजिटिव में होगा? तो हम लोग कहते हैं कि फर्स्ट में ऑल पॉजिटिव होता है, सेकेंड में साइन और कॉसेक पॉजिटिव होता है, टेन कॉट थर्ड में और कॉस और सेक फोर्थ में। तो इसमें जो ऑल पॉजिटिव होता है ये होता है यहाँ से यहाँ आपका 90 डिग्री का रेंज होता है, जीरो से 90 का रेंज आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट में होता है। यहाँ पे कह रहा है 90 डिग्री से कम, नहीं 90 डिग्री से कम आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट में, फर्स्ट क्वाड्रेंट में आपका ऑल पॉजिटिव होता है। तो यहाँ पे ना तो निगेटिव लगेगा, ठीक है, पॉजिटिव तो लगेगा ही, पॉजिटिव है तो पॉजिटिव लगा भी सकते हैं, नहीं भी लगा सकते हैं। मतलब मेरा कहने का मतलब है फर्स्ट क्वाड्रेंट में ऑल पॉजिटिव होता है। यदि आपको कहीं पे दिख जाए sine pi by two minus theta तो आप आराम से लिख सकते हैं कॉस थीटा, ठीक है। आइए इस पे अगर कुछ प्रश्न आप बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं, ऐसे आप टेंथ क्लास में पढ़े होंगे, रूल नंबर है। तो आइए हम लोग देर ना करते हुए इसको आप आराम से लिख सकते हैं नोट करके, ठीक है। एक नोट आप लिख सकते हैं। नोट आपका लिखना क्या है कि pi by two minus theta जो है कि ये प्रथम पाद है ना, प्रथम पाद में स्थित है, ठीक है। कहाँ स्थित है? प्रथम पाद में स्थित है। और प्रथम पाद में, प्रथम पाद में क्या होता है? ऑल पॉजिटिव होता है, ठीक है। मतलब साइन कॉस टेन जो भी होए हो उसका मान क्या होता है आपका? पॉजिटिव में। आइए रूल नंबर आपको देखते हैं। हाँ ग्यारह हो चुका है, बारह रूल नंबर की ओर बढ़ेंगे। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबा लीजिएगा। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा भी, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में।